क्या NEET 2023 को क्रैक करना आसान है क्या? तो मेरा आंसर है यस, आसान है। अगर आसान नहीं होता तो हर साल डॉक्टर नहीं बनते, अगर आसान नहीं होता तो 720 आउट ऑफ 720 नहीं आता, अगर आसान नहीं होता तो एक गरीब परिवार का बच्चा जो सेल्फ स्टडी करके अपने दम पे गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में नहीं जाता, अगर आसान नहीं होता तो इस भारतवर्ष में सिर्फ कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाके सिर्फ वहाँ से सफलता प्राप्त करना ये नहीं होता, घर पे बैठ के भी सफलता प्राप्त किया जा सकता है और लोगों ने किया है। तो आसान है, बस दो तीन चीज़ों का ख्याल रखना पड़ेगा। पहला, मेहनत तो सब लोग करते हैं, एनसीईआरटी सारे लोग पढ़ते हैं, कोई ना कोई इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर ही लेते हैं या खुद से सेल्फ स्टडी भी करते हैं, बट इन तमाम चीज़ों को करने के बाद भी हमें सफलता नहीं मिल पाती है। तो ऐसा क्या स्टेप है जिससे हम यूज़ करके वाकई हम अपने आप को सुनिश्चित कर सकें, अपने घर परिवार को भी सुनिश्चित कर सकें कि मेरा सफलता इस बार होना निश्चित है, मैं सफल होके ही रहूंगा 2023 में। तो इंपॉर्टेंट टिप्स नंबर वन कि आपको एनसीईआरटी को तो पढ़ना ही है, बट एनसीईआरटी की बारीकियों को समझना है। जब भी आप प्लान करें कि मुझे कोई एक चैप्टर को पढ़ना है तो उस चैप्टर का एक एक लाइन अच्छे से बारीकी से पढ़ के, हो सकता है उसे तीन घंटा चार घंटा लग जाए, लगने दीजिए, बट मेरा दावा है कि उस चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद आप तमाम क्वेश्चंस के आंसर दे पाएंगे। तो जब भी आप पढ़ाई करें तो एक एक लाइन को समझिए और आंख बंद करके कोशिश करिए कि इससे कौन-कौन से क्वेश्चन क्रिएट किए जा सकते हैं। जो मैंने लाइन पढ़ा है इससे क्या क्वेश्चन आ सकता है, असेसर रीजन कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, स्टेटमेंट वाइज कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, और इसमें नॉर्मल एमसीक्यू कैसे पूछे जा सकते हैं। एक एक लाइन को पढ़िए और खुद से आंख बंद करके सोचिए कि इस लाइन से कैसे क्वेश्चन आएंगे। तो दो तीन चीजें इससे यहां से क्लियर हो जाएंगी। पहला कि एक एक लाइन अच्छे से आप याद करते चलेंगे। दूसरा चीज कि आप जब खुद से क्रिएट करेंगे क्वेश्चन तो अल्टीमेटली उस लाइन को बार बार दोहरा रहे हैं तो लाइन बिल्कुल पुख्ता हो जाएगा। भले ही आपने जो मन में क्वेश्चन क्रिएट किया है वो क्वेश्चन ना आए, बट मेरा दावा है कि एनटीए के द्वारा जो क्वेश्चन पूछा जाएगा उस लाइन से आप उसका आंसर जरूर दे पाएंगे। खाली मल्टीपल टाइम रीड करने से सफलता नहीं मिलेगी। खाली आप एनसीईआरटी के न्यूज़पेपर की तरह पढ़ेंगे तो कभी सफलता नहीं मिलेगी। खाली आप ये शो करेंगे अपने फ्रेंड्स को कि मैंने 20 बार एनसीईआरटी पढ़ लिया है, अपने पेरेंट्स को भी शो करेंगे, इससे सफलता नहीं मिलेगी। आप अपने आप को, अपने पेरेंट्स को धोखा दे रहे हैं। इसलिए बारीकी से पढ़िए, दो बार पढ़िए, बट इतना बढ़िया तरीके से पढ़ लीजिए कि आप वो 20 बार जो बच्चा पढ़ा है उसको भी आप फेल कर सकें। तो इसलिए क्वालिटी स्टडी करने की जरूरत है, क्वांटिटी नहीं, क्वालिटी पे फोकस करना है।
अभी से ही ये प्रण कर लीजिए कि आप जो भी क्वेश्चन करेंगे आलतू फालतू के क्वेश्चन नहीं करेंगे। आपके क्वेश्चन एनसीईआरटी पे बेस्ड होनी चाहिए, एप्लीकेशन बेस्ड होना चाहिए, फैक्चुअल नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप फैक्ट्स के बिहाफ पे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। अब ये नहीं पूछा जाएगा कि कितने साल लोग जिंदा रहेंगे, क्या होगा, कैसे होगा, बहुत कम, इसकी तादाद कम हो गई है। इसलिए आप एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन करिए और एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन के लिए आपको इधर उधर के बुक लेने की ज़रूरत नहीं है। आप मेरे क्लास में आ जाइए, सुबह नौ बजे शाम को आठ बजे अनअकैडमी पे मैं फ्री में पढ़ाता हूँ। इस क्लास से जुड़ने के लिए इस टेलीग्राम से आप जुड़ जाइएगा, जो मेरे कमेंट सेक्शन में होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा। टेलीग्राम से जुड़ेंगे, अपने आप ही आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिलना शुरू हो जाएगा। इंपॉर्टेंट टिप्स नंबर थ्री, मैंने टिप्स नंबर फर्स्ट बताया कि एनसीईआरटी को बारीकी से पढ़ना है। टिप्स नंबर टू बताया कि क्वालिटी कंटेंट प्रैक्टिस करना है और क्वेश्चंस एनसीईआरटी पे बेस्ड करना है। और टिप्स नंबर थ्री जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अपने दोस्तों से कंपेयर मत कीजिए। अभी वो अच्छा कर रहे हैं, मैंने कई दफ़ा ये भी देखा है कि मॉक टेस्ट में बहुत सारे स्टूडेंट बहुत अच्छा करते हैं, बट उनका NEET में सिलेक्शन नहीं होता है। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ मॉक टेस्ट डिसाइड नहीं करता आपका सिलेक्शन, है ना, बाजी लास्ट में भी पलट जाती है। इसलिए आप किसी से कंपेयर मत कीजिए, आप खुद से कंपेयर करिए, खुद को तराशिए, खुद को तलाशिए और खुद को प्रूव करिए कि मैंने आज जो समय दिया है वो क्या ये समय एनफ है NEET को क्रैक करने के लिए। आपका आंसर खुद ब खुद आएगा, क्योंकि आपने बहुत तैयारी तो किया है ना, एक दो साल तैयारी किया है, आपको पता तो है कि क्या होने वाला है, क्या होता है, कैसे होता है। इसलिए आप एक बार पूरा दिन खत्म करिए तो थोड़ा सा दो मिनट निकालिए और अपने आप से पूछिए कि जो मैंने सुबह से शाम तक किया है क्या ये उचित है। आपको आंसर खुद ही मिलेगा। अगर आपने उस दिन को बर्बाद किया है अपने दोस्तों से बात करके, दोस्तों के साथ एंजॉय करके, अपने रिलेटिव के पास जाके और बर्थडे सेलिब्रेट करके, आपको खुद आंसर मिलेगा कि आज मैंने दिन को खराब कर दिया है। और अगर ऐसे ही दिन धीरे धीरे खराब होते रहें तो आपका NEET 2023 भी खराब हो जाएगा। इसलिए बेहतर है कि दावा करिए अपने आप से कि भले ही कुछ भी हो जाए, मैं मुझे एक भी दिन, सिंगल डे, चाहे वो संडे हो या कोई भी हो, मुझे खराब नहीं करना है। और NEET जितना मांगता है उतना मुझे देना है। अगर ऐसा अपने आप से प्रण करते हैं तो NEET को कर, NEET को क्रैक करना बहुत ही आसान है। ये सारे सिंपल सिंपल स्टेप है, बट बहुत ही मुश्किल है, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि सबको पता है कि स्वस्थ रहने के लिए अच्छा भोजन और नियमित समय पे एक्सरसाइज और योगा करना बहुत आसान है। स्ट्रेस फ्री रहना है, सदा खुश रहना है, बट ये क्या हर लोग कर पाता है? हर लोग कर पाते हैं? नहीं। अधिकतर लोग कार्डियोवैस्कुलर डिजीज से शिकार हो जाते हैं क्योंकि उनमें सबसे ज़्यादा स्ट्रेस पाया जाता है।
अधिकतर लोग हार्ट पेशेंट बन जाते हैं क्योंकि उनका डाइट पैटर्न खराब है, वो नियमित समय पे एक्सरसाइज नहीं करते हैं, सेडेंटरी लाइफ स्टाइल है, बैठे रहते हैं, टीवी देखते हैं, है ना, दुनिया भर का गंदा खाना खाते हैं। तो चीज़ें कहना बहुत आसान है बट उसको एग्जीक्यूट करना बहुत ही मुश्किल है। पर याद रखिएगा बहुत ही मुश्किल नहीं है, आप धीरे धीरे इसे कोशिश करेंगे तो शायद ये आसान बन जाएगा और आप बहुत NEET के इस जर्नी को एंजॉय करने लगेंगे और आपको NEET बहुत आसान लगने लगेगा। वीडियो कैसे लगी इसकी प्रतिक्रिया मैं आपसे देखना चाहता हूँ। जब आप कमेंट करते हैं तो मैं उसका रिप्लाई करता हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। कमेंट जरूर करके बताइएगा। और इस चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं तो इस चैनल को ज़रूर Subscribe करिएगा, जो रेड कलर का बटन है उसे दबाइए और बेल आइकन में ऑल सेलेक्ट करिए। Thank you so much.